हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं झारखंड की आज की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
Odisa train हादसे के मृतकों को दी गई श्रद्धांजलि, 50 लाख मुआवजा व दोषियों को सजा देने की मांग। Udisa के बालासोर में हुई भीषण रेल हादसे में मारे गए यात्रियों को सोमवार को रांची के अल्बर्ट एक्का चौक पर विभिन्न संगठनों ने श्रद्धांजलि अर्पित की। एक्टू, माले, बगाइच, इंसाफ मंच और जेएसएम के कार्यकर्ताओं ने अपने हाथों में कैंडल लेकर एक मिनट की मौन श्रद्धांजलि दी। मौके पर उपस्थित वक्ताओं ने कहा कि इतनी बड़ी संख्या में आम लोगों की असमय मौत अत्यंत दुखद है। तीन दिनों के बाद भी कई यात्रियों का पता नहीं चल पाया है। इसके दोषियों को कठोर सजा दी जाए। सभी मृतकों का पता लगाकर उनके परिजनों को 50 लाख रुपए मुआवजा दिया जाए। आईपीएल जीतने के बाद पहली बार रांची पहुंचे धोनी, एक झलक पाने को बेताब दिखे फैंस। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी सोमवार की शाम रांची पहुंचे। आईपीएल 2023 का खिताब चेन्नई सुपर किंग्स को जिताने के बाद पहली बार रांची के राजकुमार रांची पहुंचे हैं। जैसे ही यह खबर उनके फैंस को मिली कि धोनी रांची आ रहे हैं तो टर्मिनल के बाहर भीड़ लग गई। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर बाहर निकलते ही उनकी एक झलक देखने के लिए लोग चिल्लाने लगे। माही माही की आवाज़ से पूरा टर्मिनल गूंजने लगा। कई लोग सेल्फी लेने का भी प्रयास करते नजर आए। प्रशंसकों की भीड़ को देखते हुए सुरक्षा कर्मियों ने धोनी को उनकी गाड़ी तक पहुंचाया। धोनी के साथ उनकी पत्नी साक्षी सिंह धोनी और बेटी जीवा भी आई। मालूम हो कि धोनी की अगुवाई वाली चेन्नई सुपर किंग आईपीएल के सोलहवें सीजन में गुजरात को मात देकर पांचवीं बार चैंपियन बनी है। झारखंड में छब्बीस हजार सहायक आचार्य की होगी नियुक्ति, शिक्षा सचिव ने कहा इसी सप्ताह भेजी जाएगी अधियाचना। झारखंड के सरकारी स्कूलों में खाली पड़े शिक्षकों के पदों को भरने को लेकर राज्य सरकार गंभीर है। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर जहां 2016 से लंबित करीब 10,000 हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया जारी है, वहीं सहायक आचार्य के करीब 26,000 पदों पर नई नियुक्ति शुरू करने की तैयारी की गई है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से होने वाले चयन के लिए शिक्षा विभाग ने तैयारी पूरी कर ली है। शिक्षा सचिव के रवि कुमार के अनुसार इसी सप्ताह अधियाचना झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को भेज दिया जाएगा। इसके अलावा जून के अंत में हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति 2016 के तहत विभिन्न विषयों में करीब 4000 शिक्षकों की नियुक्ति की तैयारी की जा रही है। इन शिक्षकों का सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन सहित अन्य विभागीय प्रक्रिया भी की जा रही है। भीषण गर्मी और हीटवेव से बाहर निकलना हुआ मुश्किल, गोड्डा का तापमान 45 डिग्री के पार। पश्चिमी दिशा से आ रही गर्म हवाओं के थपेड़े से झारखंड की धरती तप रही है। बीते दिनों हुई बारिश के बाद मौसम बदल गया था और राज्य के सभी जिलों का तापमान 40 डिग्री से लुढ़क कर 30 से 35 डिग्री तक पहुंच गया था। लेकिन पिछले 4-5 दिनों से एक बार फिर गर्मी उफान पर है। राज्य के 8 जिलों का तापमान 40 के पार पहुंच चुका है। हालत ऐसे है कि गोड्डा जिले का तापमान 45.3 डिग्री सेल्सियस के पार पहुंच चुका है। राज्य के उत्तर पूर्वी हिस्सों यानी देवघर, दुमका, गोड्डा, धनबाद, गिरिडीह, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज जिलों के लिए मौसम विभाग केंद्र रांची ने तो हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि अगले 5 दिनों तक राहत की कोई उम्मीद नहीं है। इस दौरान आसमान साफ रहेगा और मौसम शुष्क रहने व गर्म हवाओं के चलने से तापमान में वृद्धि होगी। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप की रिमांड अवधि बढ़ाई गई। कुख्यात नक्सली दिनेश गोप की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। 21 मई को गिरफ्तार कर रांची लाए जाने के बाद पिछले 12 दिनों से पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप से एनआईए पूछताछ कर रही थी। दिनेश की रिमांड अवधि पूरी होने के बाद एनआईए की विशेष अदालत में पेशी हुई, जिसके बाद एनआईए ने एक दिन की अतिरिक्त रिमांड अवधि बढ़ाने को लेकर कोर्ट से आग्रह किया। एनआईए की विशेष अदालत ने इस पर मंजूरी दे दी है। दिनेश गोप पर झारखंड पुलिस ने 25 लाख और एनआईए ने 5 लाख रुपए का इनाम रखा था। बता दें कि झारखंड सहित ओडिशा और बिहार में हत्या से लेकर अवैध वसूली, अपहरण और धमकी जैसे 102 मुकदमे दर्ज हैं। ओडिशा रेल दुर्घटना, अपने पांच महीने का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देंगे इरफान अंसारी, साथ ही विधायकों से भी की अपील। ओडिशा में हुए भयावह रेल दुर्घटना के मारे और घायल हुए लोगों को राहत पहुंचाने के लिए मदद के लिए आगे आ रहे हैं। इसी क्रम में जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने भी मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया है। उन्होंने अपने पाँच महीने का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देने की घोषणा की है। इरफान अंसारी ने कहा है कि भीषण ट्रेन दुर्घटना से मुझे बहुत बड़ा सदमा लगा है। भयावह हादसे में अपने को खोने वाले परिवार और घायलों के दर्द को मैं भलीभांति महसूस कर सकता हूं। मैं परिवार वालों के साथ इस दुख की घड़ी में चट्टान की तरह खड़ा हूं। यही वजह है कि मैंने यह निर्णय लिया है कि अपने पाँच महीने का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में दूंगा। इरफान ने साथ ही विधायकों से भी अनुरोध किया है कि वे अपने वेतन का एक हिस्सा दान करें ताकि शोक संतप्त परिवारों की मदद की जा सके। तेरह महीने से पीएमजीकेवाई का कमीशन भुगतान न होने पर पीडीएस दुकानदारों ने सरकार को दिया अल्टीमेटम। झारखंड सरकार से नाराज राशन दुकानदारों ने सोमवार को अपनी दुकानें बंद रखी। राजभवन के समक्ष धरना देकर सरकार से मांग पूरी करने का अनुरोध किया। उनके समर्थन में बीजेपी के दो विधायक उनके साथ धरने पर बैठे। All India fair price shop dealers federation के बैनर तले आयोजित इस आंदोलन में हौसला अफजाई करने भाजपा विधायक सीपी सिंह और नवीन जायसवाल पहुंचे। इस दौरान भाजपा विधायकों ने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए राशन दुकानदारों की मांग को सही बताया। उन्होंने कहा कि इनकी मांगों के समर्थन में वे सड़क से लेकर सदन तक में आवाज उठाएंगे। सोमवार को सात सूत्री मांगों को लेकर राशन दुकानदारों के आंदोलन की वजह से राज्य भर में पीडीएस दुकानें बंद रही। पीडीएस दुकानदारों की मुख्य मांगों में तेरह महीने से पीएमजीकेवाई के बकाया कमीशन का पैसा का भुगतान हो। इसके अलावा पूर्व सरकार की तरह अनुकंपा पर लाइसेंस की व्यवस्था बहाल हो। अन्य राज्यों की तरह झारखंड में भी one nation one card one rate की प्रक्रिया को लागू किया जाए। बायोमेट्रिक व्यवस्था में व्यापक सुधार के साथ ई पोस्ट मशीन को टू जी की जगह फोर जी में कन्वर्ट किया जाए। केंद्र सरकार के आदेशानुसार एनएफएसए योजना का खाद्य अन्न का कमीशन अग्रिम आवंटन के साथ दिया जाए। वर्तमान समय में तीन महीने का कमीशन राशन दुकानदारों को प्राप्त नहीं हुआ। बढ़ती हुई महंगाई को देखते हुए राशन दुकानदारों के कमीशन को एक रुपए की जगह तीन रुपए प्रति किलो दिलवाया जाए।
माओवादियों ने जेसीबी में लगाई आग, सड़क का काम रोका, एक बार फिर खुद को मजबूत कर रहे हैं नक्सली, पर्चा फेंक कर रोका काम। लोहरदगा में नक्सलियों ने बड़ी साजिश को अंजाम दिया है। सड़क निर्माण में लगी जेसीबी में आग लगा दी है। इस रास्ते पर काम कर रहे मजदूरों में दहशत है। सूत्रों की माने तो लेवी के चक्कर में माओवादियों ने इस बड़ी घटना को अंजाम दिया है। सेरंगदाग थाना क्षेत्र के मनहेपाट के इस घटना को नक्सलियों ने अंजाम दिया है। नक्सलियों ने इस घटना को अंजाम देकर इलाके में अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। बताया जा रहा है कि इस हादसे में पंद्रह लाख के इनामी रविंद्र गंजू के दस्ते का हाथ है। नक्सलियों ने अपनी दहशत कायम करने के लिए सड़क निर्माण कार्य में लगे जेसीबी में आग लगाई है और चेतावनी भी दी है। जेसीबी के साथ साथ नक्सलियों ने एक मिक्सर मशीन को भी क्षतिग्रस्त किया है। नक्सलियों ने यहां पोस्टर भी छोड़ा है जिसमें काम ना बंद करने पर चेतावनी दी है। काम जारी रखने पर बुरा परिणाम भुगतने की धमकी दी गई है। इस घटना के बाद मजदूरों के अलावा आसपास के ग्रामीण इलाकों में भी दहशत है। जमशेदपुर से बोकारो जा रही कल्याणी बस में लगी आग, धू धू कर जली बस। जमशेदपुर से सोमवार को बोकारो जा रही कल्याणी बस में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई और देखते ही देखते पूरी बस धू धू कर जलने लगी। पटमदा में यह घटना घटी। इस घटना में किसी यात्री को नुकसान नहीं पहुंचा क्योंकि चिंगारी भड़कते ही बस रोककर चालक ने सभी यात्रियों को उतार दिया था। घटना की सूचना पाकर दमकल गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। पलामू के छतरपुर में एक नाबालिग के साथ पड़ोसी ने किया दुष्कर्म। छतरपुर थाना क्षेत्र के एक गांव में नाबालिग के साथ पड़ोसी द्वारा दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। पीड़िता का इलाज अनुमंडलीय अस्पताल में चल रहा है। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की न्यायिक हिरासत की अवधि बढ़ी, कोर्ट में नहीं हो सकी पेश। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की पेशी सोमवार को ईडी कोर्ट में नहीं हो सकी। उनकी न्यायिक हिरासत की अवधि बढ़ा दी गई है। ईडी कोर्ट ने पूजा सिंघल की न्यायिक हिरासत की अवधि 15 जून तक के लिए बढ़ाई है। वहीं आरोपी सीए सुमन कुमार, खूंटी के तत्कालीन सहायक अभियंता शशि प्रकाश और पूर्व जेई राम विनोद प्रसाद सिन्हा की पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सोमवार को हुई। बता दें कि सोमवार की पेशी न्यायाधीश पी के शर्मा की कोर्ट में हुई। कोर्ट ने इन तीनों की भी न्यायिक हिरासत की अवधि बढ़ाकर 15 जून कर दी गई है। हजारीबाग में संजय सिंह के अलावा धनबाद में बालू कारोबारियों के ठिकानों पर ईडी का छापा, मिले अहम दस्तावेज। ईडी की टीम ने सोमवार को बिहार के अलावा झारखंड में धनबाद और हजारीबाग के बालू कारोबारियों के ठिकाने पर छापा मारा। ब्रोडसन कमोडिटी प्राइवेट लिमिटेड बालू कारोबार को संचालित कर रहा था। 2016-17 में इस कंपनी के खिलाफ शिकायत की गई थी। जांच के लिए एसआईटी गठित हुई थी। इसके बाद यह मामला ईडी तक पहुंचा। इस कंपनी के निदेशक और सदस्यों के यहाँ ईडी ने छापेमारी की है। 12 घंटे से अधिक चले छापेमारी अभियान में ईडी को कई अहम दस्तावेज हाथ लगे हैं।
आईटीआई ट्रेनर की होगी नियुक्ति। कर्मचारी चयन आयोग ने निकाला विज्ञापन। 902 रेगुलर और बैकलॉग पदों पर होगी बहाली। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने औद्योगिक प्रशिक्षण पदाधिकारी की नियुक्ति का विज्ञापन निकाला है। यह नियुक्ति नियमित और बैकलॉग दोनों तरह की होगी। बहाली सैंतीस विभिन्न ट्रेड्स में की जाएगी। रिक्त पदों की संख्या 902 है। नियुक्ति के लिए विज्ञापन में बताया गया है कि रजिस्ट्रेशन 23 जून से 22 जुलाई तक चलेगा। परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि 24 जुलाई है। फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट 26 जुलाई तक लिया जा सकता है। 28 जुलाई के दिन के 11 से 30 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में किसी तरह की अशुद्धि रह जाती है तो उसे सुधार किया जा सकता है। ऑनलाइन आवेदन के लिए सौ रुपये परीक्षा फीस निर्धारित किया गया है। वहीं राज्य के अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के उम्मीदवारों को पचास रुपये देने होंगे। राज्यपाल आज मंगलवार को जाएंगे लोहरदगा। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन आज मंगलवार को लोहरदगा जिले के सदर प्रखंड के दो गांवों का भ्रमण करेंगे। इस दौरान राज्यपाल आम लोगों से रूबरू भी होंगे। योजनाओं का निरीक्षण करने के साथ साथ राज्यपाल गांव के विकास से भी प्रत्यक्ष होंगे। इस दौरान राज्यपाल लोहरदगा जिले के सदर प्रखंड के भक्सो और रामपुर गांव के विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होंगे। दुष्कर्म के बाद नाबालिग ने दिया बच्ची को जन्म। दुष्कर्म के चार महीने बाद परिजनों को पता चला गर्भवती है बेटी। डॉक्टरों ने किया गर्भपात से इनकार। पंद्रह साल की नाबालिग दुष्कर्म का शिकार हुई और उसने एक बच्चे को जन्म दिया है। पलामू में एमएमसीएच में बेटी को जन्म दिया है। पीड़िता और नवजात दोनों स्वस्थ हैं। दोनों को बालिका गृह में रखा गया है। कुंवारी बेटी के मां बनने पर परिवार के लोग बेटी और नवजात के भविष्य को लेकर चिंतित हैं। बलात्कार का आरोपी जेल में है और इधर नाबालिग मां बन गई है। इस साल फरवरी में मामला सामने आने पर नावा जयपुर पुलिस ने रेप के आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। आठवीं कक्षा में पढ़ने वाली पंद्रह वर्षीय किशोरी के साथ पैंतालीस वर्षीय पड़ोसी रंजीत कुमार राम ने दुष्कर्म किया था। सत्रह फरवरी को पिता ने बेटी के साथ बलात्कार का एफआईआर दर्ज कराई थी। विश्व पर्यावरण दिवस पर पर्यावरण संरक्षण का दिलाया संकल्प। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कही ये बातें। विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने सोमवार को राज्य ग्रामीण विकास संस्थान के परिसर में शीशम एवं पीपल का पौधा लगाकर पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। इस मौके पर मनरेगा आयुक्त ने कहा है कि पर्यावरण का संबंध हमारे जीवन से है। पर्यावरण हमें बहुत कुछ देता है, हमें भी पर्यावरण को बचाने के लिए कुछ करना चाहिए। उन्होंने कहा है कि वर्तमान समय में पर्यावरण संरक्षण काफ़ी जरूरी है। पर्यावरण संरक्षण के लिए आम लोगों में संवेदनशीलता के साथ साथ जागरूकता का होना जरूरी है। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने आम लोगों से अपील की है कि चाहे बच्चे का जन्मदिन हो या शादी समारोह या फिर कोई विशेष अवसर, छोटे बड़े सभी अवसरों पर पौधारोपण अवश्य करें। सभी व्यक्ति अपने जीवन में कम से कम एक पौधा अवश्य लगाएं।
झारखंड हाईकोर्ट के नए भवन में सभी कोर्ट 12 जून से होंगे संचालित। धुरवा स्थित नए हाईकोर्ट बिल्डिंग से झारखंड हाईकोर्ट के सभी कोर्ट 12 जून से संचालित होंगे। इस संबंध में झारखंड हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल मोहम्मद साकिर ने आदेश जारी कर राज्य सरकार के सभी विभागों, केंद्र सरकार के सभी मंत्रालयों आदि को पत्र लिखकर सूचित किया है। बताते चले कि करीब 600 करोड़ की लागत से बने झारखंड हाईकोर्ट के नए भवन का उद्घाटन हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किया था। नई हाईकोर्ट बिल्डिंग में तमाम आधुनिक सुविधाएं मौजूद हैं। मालूम हो कि पुरानी हाईकोर्ट भवन से कोर्ट के सारे महत्वपूर्ण दस्तावेज आदि नए हाईकोर्ट भवन में शिफ्ट भी किए जा रहे हैं। गुमला में कांग्रेस की बैठक में प्रदेश अध्यक्ष ने की शिरकत, कहा 2024 चुनाव की तैयारियों में जुट जाएं कार्यकर्ता। भारतीय कांग्रेस पार्टी गुमला इकाई की ओर से संगठन सशक्तिकरण और संगठन विस्तार को लेकर सर्किट हाउस में बैठक की गई, जिसमें मुख्य रूप से प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की उपस्थित थे। इस दौरान कांग्रेस प्रदेश राजेश ठाकुर ने कहा है कि संगठन सशक्तिकरण को लेकर पंचायत की जन समस्याओं को लेकर कार्यकर्ता जन जन तक पहुंचकर समस्याओं का समाधान करें। साथ ही सभी कार्यकर्ता अभी से 2024 चुनाव की तैयारी में जुट जाएं, घर घर जाकर लोगों से मिलकर उनकी समस्याओं को दूर करने का प्रयास करें। जाने माने तेजस्वी डेवलपर्स के निदेशक से रंगदारों ने मांगे एक करोड़, कहा नहीं देने पर मौत के लिए रहना तैयार। राजधानी रांची के लालपुर थाना क्षेत्र के तेजस्वी डेवलपर्स के निदेशक मुन्ना कुमार से रंगदारी मांगी गई है। इस बाबत लालपुर थाना में मुन्ना ने प्राथमिकी दर्ज कराई है और कहा है कि उनसे एक करोड़ की रंगदारी मांगी जा रही है। उन्होंने बताया है कि ईस्टर्न मॉल के सातवें तल्ले पर स्थित उनके ऑफिस में पांच लोग आए थे। उन लोगों ने कहा कि तेजस्वी रेसिडेंसी को विकसित करना चाहते हो तो एक करोड़ की रंगदारी देनी पड़ेगी। रंगदारी नहीं देने पर उनको बुरा अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहने को कहा गया है। ऑफिस पहुंचे लोगों ने कहा कि अगर रंगदारी नहीं दोगे तो जान से मार दिए जाओगे। मुन्ना कुमार ने थाने में बताया कि पैसे नहीं देने पर रंगदारों ने धमकी दी है कि जैसे ही सीसीटीवी एरिया से बाहर जाओगे वैसे ही तुम्हारी हत्या कर दी जाएगी। मुन्ना कुमार ने यह भी बताया है कि तीन चार लोगों की हत्या होने के बाद उन लोगों ने कही है। इस घटना के बाद मुन्ना दहशत में ही। उन्होंने पुलिस को सीसीटीवी फुटेज भी उपलब्ध कराया है। इधर थाना प्रभारी ममता कुमारी ने बताया है कि मामले की जांच चल रही है। रांची के वाईबीएन यूनिवर्सिटी में परीक्षा में चोरी करते एक परीक्षार्थी पकड़ाया। रांची के वाईबीएन यूनिवर्सिटी में चल रहे डिप्लोमा इन फार्मेसी की परीक्षा में मोबाइल के माध्यम से चोरी करते एक परीक्षार्थी सौरभ कुमार पकड़ाया। सौरभ राजधानी के एक नर्सिंग होम के मालिक का बेटा बताया जा रहा है। सूत्रों ने बताया है कि सौरभ को छुड़ाने के लिए कई वीआईपी लोगों ने छोड़ने की पैरवी तक की। बताया गया है कि तीन दिन पहले सौरभ की सगाई हुई थी। सौरभ खुद एमबीबीएस है, उसके पिता और होने वाली पत्नी भी एमबीबीएस है। Saurabh SP Singh college of pharmacy का छात्र बताया गया।
विश्व पर्यावरण दिवस पर रांची में कार्यक्रम का आयोजन, प्लास्टिक के उपयोग पर कृषि मंत्री ने जताई चिंता। राजधानी में विश्व पर्यावरण दिवस पर एक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें राज्य भर के पर्यावरणविद और पर्यावरण को संरक्षित करने वाले विशिष्ट लोग शामिल हुए। कार्यक्रम के दौरान मंत्री बादल पत्रलेख ने सभी वन और पर्यावरण संरक्षकों को अंगवस्त्र और उपहार भेंट कर सम्मानित किया। कार्यक्रम में आए पर्यावरणविद और पर्यावरण को सुरक्षित रखने वाले लोगों ने कहा है कि जब तक आम लोग अपने स्तर पर पर्यावरण को संरक्षित नहीं करेंगे, तब तक विश्व पर्यावरण मनाने का मुख्य उद्देश्य पूरा नहीं होगा। झारखंड प्रदेश हरियाली का है प्रतीक, जहां लोग वृक्षों की करते हैं पूजा। राज्यपाल राजभवन में सोमवार को 50 से अधिक पौधे लगाए गए। अगले वर्ष पूरे राज्य में एक करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य है, जिसमें 10 प्रतिशत नीम के पौधे होंगे एवं शेष 90 प्रतिशत फलदार पौधे होंगे, जिससे सभी को निःशुल्क फल प्राप्त हो सके। पर्यावरण संरक्षण के साथ लोगों के पोषण की दिशा में यह सार्थक कदम होगा। यह बातें राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने विकास भारती विशुनपुर द्वारा आरोग्य भवन बरियातू रांची में आयोजित विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर कही। लोगों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि झारखंड प्रदेश हरियाली का प्रतीक है, जहां लोग सरहुल जैसे अहम पर्व के अवसर पर वृक्षों की पूजा करते हैं। 101 गैस सिलेंडर चोरी मामले में चार गिरफ्तार, जानिए पूरा मामला। जहां एक तरफ राजधानी रांची में आए दिन अपराध की एक से बढ़कर एक घटनाएं घट रही है, तो वहीं दूसरी तरफ पुलिस प्रशासन भी अपराधियों तक पहुंचने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। इसका ताजा उदाहरण नामकुम के खरसीदाग ओपी से आया है, जहां पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। दरअसल नामकुम के खरसीदाग ओपी से गैस गोदाम से उनचालीस सिलेंडर की चोरी हुई थी। इस मामले में पुलिस ने चार लोगों को रांची से गिरफ्तार कर लिया है। चारों आरोपियों के घर पर छानबीन की गई तो एक सौ एक गैस सिलेंडर बरामद किया गया है। सोमवार को ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने प्रेस वार्ता कर इसकी जानकारी दी है। परिवर्तन संस्था ने पहाड़ी मंदिर परिसर में लगाया 101 पौधा, आगे एक लाख का लक्ष्य। सोमवार को विश्व पर्यावरण दिवस पर परिवर्तन संस्था ने share the plant save the plant mission के तहत रांची के पहाड़ी मंदिर परिसर में 101 पौधा लगाया। इस वृक्षारोपण कार्यक्रम में लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। वृक्षारोपण के दौरान अति दुर्लभ कल्पतरु का वृक्ष भी लगाया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि झारखंड सरकार के पूर्व मंत्री शाह, रांची के विधायक सीपी सिंह थे। विश्व पर्यावरण दिवस पर निकाली गई जागरूकता रैली। सोमवार को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया। ऐसे में देश के कोने कोने में पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए जागरूकता रैली निकाली गई। इसी क्रम में सोमवार को सिमडेगा जिले में पर्यावरण संरक्षित गतिविधियों के द्वारा साइकिल यात्रा निकाली गई। यात्रा के दौरान लोगों से अपील की गई कि पेड़ काटने के बजाय ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाएं, साथ ही जंगल को संरक्षित कैसे रखा जाए यह भी बताया गया। यात्रा में इस बात का खास ख्याल रखा गया कि प्लास्टिक का गैर जरूरी इस्तेमाल कैसे कम से कम किया जा सके, इसे लेकर भी लोगों से अपील की गई। इस रैली में प्रशांत कुमार और मनोज प्रसाद के साथ अन्य लोग शामिल थे।
देवघर में भूमाफियाओं पर नहीं लग रहा लगाम, बाबूलाल ने ईडी सीबीआई से कहा इनको रोकिए। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने देवघर में हो रहे जमीन घोटाले को लेकर कई खुलासे किए हैं। उन्होंने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा है कि रांची की तरह देवघर में भी बड़े पैमाने पर जमीन घोटाला हुआ है और हो रहा है। दस्तावेजों की हेराफेरी कर इस काले धंधे को बढ़ावा दिया जा रहा है। देवघर में दो दशक पहले से ही यहाँ के ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए सीमावर्ती राज्यों के दर्जनों भूमाफिया दस्तावेजों में छेड़छाड़ कर जमीन की हेराफेरी कर रहे हैं। अभी हाल ही में एम्स एवं एयरपोर्ट की स्थापना से सीमावर्ती राज्यों के भूमाफिया और सक्रिय हो गए हैं। यहाँ के जमीन घोटाले के कुछ मामलों की जांच सीबीआई कर रही है, फिर भी जमीन घोटाले का गोरखधंधा जोरों पर है।